शेहर के प्रताब नगर थाना अंतरक्रत इस्तित आजाद नगर चोराहे पर बीती शाम एक यूग को कुछ लोगों को नशा करने से मना करना महंगा पड़ गया नशा करने वालों ने शुकरवार सुबह उक्त यूग पर उसी के आजाद नगर में स्थित गर के बाहर धारदार हतियार सरीयों वर डंडो से हमला कर दिया उससे जमकर मारपीट की इससे वह गंबी रूप से गायल हो गया उसे जीला अस्पताल में बरतिक करवाया गया है प्रताब नगर पुलिस के मताबिक गटना की जानकारी मिलने पर महात्मा गानी अस्पताल पहुची पुलिस को पीडित आजाद नगर निवासी बगवती उर्फ चीनू 26 वर्ष पुत्र शंकरलाल डोली ने बयान दिये कि गुरुवार शाम को उसने आजाद नगर चोराहा सारवजनी किस्तान पर नशा कर रहे युवकों को वहाँ नशा नहीं करने के लिए कहा था इस दोरा नशा करने वाले युवक गाली गलोच कर वहाँ से चले गए इसके बाद शुकवार सुबह वह अपने घर के बार खड़ा था तबी अचानक बाइक पर सवार होकर पंकस स इन लोगों ने आते ही बगवती पर जान लेवा हमला कर दिया इससे वह कंभी रूप से गयल हो गया मैं कुँ गरीब मार कोई कोई ने ये दो चारी आरी आर्मी तो पंक्चो सिंधी एक गोपियो सिंधी और गत्नियो दो भी एन दो आदमी होरे खाना कूल लारा हाज हो ये गाजा बीजा वोकम जी महले ने को तो पेटे मत की काला गलोच मतला छेटी जा बस इस वह मैं गारी मैं मैं पर जाए बड़ी कमला योंगी को लोग आर बच्छा ये जदी जा भीटेश वर्जु ये तीन जी आर जनल सा कई बादी कोई ने पुरां पेस कोई ने मैं अनकर्दी मार जिन की और गाल भी ने का जी बेटा सो इनने बतला रहे जोज बेटा है आज मन करांग हाई ने में ये जाया काई ये टोड़ी ने कि अगरी ने कि यृमार जोड़ी ने कि और आज ने के बेटा संस्ता ब्री ने वहाँ नेरे ने पर घंबास ने कि यहाँ केमिलें यह लिपर ए और जिन के नहीं ने ने इसमें तीन दान की तीन दान करना योगी को लोगों की दो पासे कोई आया थी कोई दे वहां दो प्लिस वाल आया बाद रिपोर्ट लेकर लेकिया वे मनने पूछो मनावान को मारू नाम कंचन बगोति लाल उर्क चिन्नू टोली तूसना मिली है में कि वह बढ़ती है तो हम आये इसके बियान लिए बियान बताया कि चार पांच विक्ति आये थे जिसके पास लकड़ी चापू और तलवार बता रहे थे इसके पर हमला किया और फिर वह बढ़ती है यह प्रमावार्ट का पार नंबर चार पर जिसके मैंने बियान लिए और भी आपस इसको रिपोर्ट लिखने के लिए भी दे दिया इसको तर अमलाववरा में कि पेचान को हुई कि तीन-चार के नाम बता रहे हैं एक तो कोई शिंदी समाज का है एक राधबो समाज का है और एक दो भी समाज का है भाई कि नाम बाद में रहे हैं